हेलो फ्रेंड, आज हम दो रंग की बुनाई बनाना सीखेंगे। तो फ्रेंड, हम शुरुआत करते हैं। इस बुनाई को हम उल्टी तरफ से बनाना शुरू करेंगे फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, हम इसको उल्टी तरफ से बनाना शुरू करेंगे। ये दूसरे रंग का धागा लिया हमने, तीन फंदे ये दूसरे रंग के बनाए हमने उल्टे, और एक फंदा ऐसे ही इसमें उतार लिया। देखिए फिर से हम तीन फंदे उल्टे बनाएंगे और एक फंदा उतार लिया। तीन फंदे उल्टे और एक फंदा उतार लिया। इसी तरह से हम अपनी पूरी लाइन को कंप्लीट करेंगे फ्रेंड। ये देखिए फ्रेंड, हम अपनी पूरी लाइन कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम इसको सीधी तरफ से बनाएंगे। देखिए फ्रेंड, सीधी तरफ से जो हमने ये दूसरे कलर का फंदा है इसको उल्टा बुनना है, धागा पीछे करना है और ये वाला फंदा ऐसे ही उतार लेना है। ये जो दूसरे कलर वाले फंदे हैं इनको हमें उल्टा बनाना है और धागा पीछे करके फिर इस वाले फंदे को ये ऐसे ही उतार के फिर धागा आगे करेंगे और फिर उल्टे बनाएंगे वो फंदे जो दूसरे कलर के हैं। धागा पीछे किया, फंदा उतार लिया, धागा आगे किया और फिर से उल्टे बना लिए तीन। इस तरह से फ्रेंड हम अपनी दूसरी लाइन कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड, हमारी दो लाइन कंप्लीट हो गई हैं। ये सीधी तरफ से इस तरह से दिख रहा है और उल्टी तरफ से इस तरह से। अब देखिए, अब हम ये दूसरी वाली ऊन इसको यूज़ करेंगे। अब इसमें क्या करना है, ये जो तीन फंदे हमने दूसरे कलर के बना रखे हैं इसमें ये ये वाला सफ़ेद बनाएंगे, ये वाला भी सफ़ेद बनाएंगे, इसको ऐसे ही उतार लेना है।
ऐसे ही उतार लिया हमने। और ये अब देखिए फ्रेंड, एक सफ़ेद और एक इसके इधर इधर दूसरा कलर, इन दोनों तीनों फंदों को हम सफ़ेद बनाएंगे और उल्टा बना लिया हमने। तो फ्रेंड उसी तरह से करेंगे। ये फंदा उतार लिया और अब तीन, जो एक बीच में सफ़ेद था और इधर उधर वाले दोनों को मिलाकर तीन फंदे हम सफ़ेद बनाएंगे। इसी तरह से हम ये अपनी लाइन को, तीसरी वाली को कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड, हमारी तीन लाइन कंप्लीट हो गई हैं। अब हम चौथी लाइन सेकंड वाली की तरह ही बनाएंगे। ये जो सफ़ेद फंदे हमने उधर से उल्टे लिए थे वो हम इधर भी उल्टे लेंगे और धागा पीछे किया, इसको यूं ही उतार लिया, धागा आगे किया और फिर से सफ़ेद फंदे तीनों उल्टे, धागा पीछे किया, ये वाला ऐसे उतार लिया, धागा आगे किया और ये इसी तरह से हम फ्रेंड अपनी चौथी लाइन को भी कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड, ये बनने के बाद में इस तरह से दिखेगी आपको और देखिए कितनी अच्छी लग रही है। बहुत ही इजी है, आप किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं। बच्चों के sweater में, फुल sweater, जिसमें आपका मन करे उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए कितनी सुंदर लग रही है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।